लाल किले से तिरंगा उतार के वहाँ khalistan का झंडा लगा दिया, देश ने विभाजित करने के चक्कर में लग रहे, किसानों का क्या करेंगे। एनकाउंटर जो शब्द है वो तो उन्होंने भी प्रयोग इसमें गलत करा। राकेश टिकैत की जो भूमिका है वो आ रही है सरकार के और किसानों के बीच में दलाल की। कि अगर मैं कानून किसान के हित में लागू होते तो आज किसान प्रगति की ओर होता। तो इन्हें khalistan का झंडा लगाया, khalistan का वर्चस्व कायम कर रहे इस देश में।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हिंदुस्तान 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत पर लोनी से भाजपा vidhayak nandkishore gurjar के बयान के बाद किसान वर्ग में बड़ी नाराजगी हुई। आज तक भी वो नाराजगी बरकरार है। कुछ किसान तो नंद किशोर गुर्जर के बयान से नाराज हैं, जबकि कुछ किसान उनका समर्थन भी कर रहे हैं। आज तस्वीरों में आप जिस किसान को देख रहे हैं, ये क्षेत्र के बड़े ही प्रगतिशील किसान हैं और ये नंद किशोर गुर्जर के बयान का खुलकर समर्थन कर रहे हैं। उसके पीछे आखिर तर्क क्या है, यही जानने के लिए हम इनके पास में पहुंचे। रवि चौधरी जी, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका हिंदुस्तान 24 पर।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत विपिन चौधरी जी।
आपने नंद किशोर गुर्जर का वो बयान तो जरूर सुना होगा जिसमें वो कह रहे हैं कि राकेश टिकैत kisan andolan में यदि किसानों के बीच ना होते तो उनका एनकाउंटर हो जाता। इस बयान पर तो बड़ा हल्ला हो रहा है, तो आप भी किसान हैं, तो इस बयान को आप किस तरीके से देखते हैं?
देखो जी, इसमें से जो उन्होंने बयान दिया नंद किशोर गुर्जर जी ने, उनमें से नब्बे परसेंट बात उनकी सही है। रही बात एनकाउंटर की, यह शब्द अगर उनकी स्पीच से हटा दिया जाए तो बाकी जो बातें हैं वह बिल्कुल सही हैं। उनका जो कहने का मकसद था, जो कानून सरकार लाना बनाना चाह रही थी, उन्होंने जो था किसान ने फ़ायदा ही फ़ायदा था, नुकसान के नाम की कोई चीज़ नहीं थी। और रही बात राकेश टिकैत हर ने उसका विरोध नहीं कर रहे थे, उसका विरोध तो जो पंजाब के जो पूंजीपति आड़ती लोग हैं वह कर रहे थे, क्योंकि उनसे ही नया फंडिंग मिल रही थी, उन्हीं से अपना आंदोलन आगे बढ़ा रहे थे, अपनी राजनीति चमक रहे थे, जो भी कुछ करना था। रही बात इनकी, इन्होंने तो, तो देश को विभाजित करने की योजना बना ली थी। वहाँ से लाल किले से तिरंगा उतार के वहाँ khalistan का झंडा लगा दिया, देश ने विभाजित करने के चक्कर में लग रहे, किसानों का क्या करेंगे। और रही बात राकेश टिकैत की जो पहचान थी, वह पहचान <clears throat> महेंद्र सिंह टिकैत के द्वारा बनाई गई है आज भी। रही बात महेंद्र सिंह टिकैत जो थे वह बहुत किसान हितैषी नेता थे, उन्होंने किसानों के हित में बहुत संघर्ष भी कराया और कार्य भी कराया। और राकेश टिकैत की जो भूमिका है वह आ रही है सरकार के और किसानों के बीच में दलाल की। उन्होंने कोई आंदोलन था, आंदोलन के आड़ में कि पिछली सरकार जो थी वह दबाव में ली और अपना उल्लू सीधा कराया और अपना काम निकाल लिया। ये रही बात है इस सरकार में उसका वो काम चल नहीं रहा, क्योंकि यह उसे घास नहीं रहा रही। और रही बात ये तो भी बीजेपी विरोधी है, इसका तो काम बीजेपी विरोधी करना है इसे, चाहे वो काम सही है या गलत है, इसे इसका विरोध जो है बीजेपी से जुड़ा हुआ है।
आपके कहने का तात्पर्य ये है कि राकेश टिकैत एक तरह से किसान हितैषी नहीं है, मतलब अपने स्वार्थ के लिए ये आंदोलन करते हैं, धूप में बैठे रहते हैं, पसीना लेते हैं और अपनी पीठ पर लाठियां भी खाते हैं।
अगर किसान हितैषी होते तो <clears throat> पचास लाख लाख के कारोबार से आज एक हज़ार करोड़ का कारोबार कहाँ जाता विपिन जी। रही बात, इन्होंने तो पैसा कमाया किसानों की आड़ में, इन्होंने kisan andolan पर कोई ध्यान नहीं दिया। रही बात है you police में रहा हुआ था अपना, पहले तो ही चतुर है, खाने कमाने के धंधे इस पर बढ़िया वहीं। ये जो इनमें ढंग का आदमी था नरेश, अपना वो पीछे लगाया था खेत, तो अपना खेती करवा, मैं अपना राजनीति कर रहा, ये इनके काम है। और रही बात नंद किशोर जी की, तो एक तो उसमें गलत है, एनकाउंटर जो शब्द है वो तो उन्होंने भी प्रयोग इसमें गलत कराया, लेकिन जो भी कराया इन्होंने देश विरोधी काम कर रखे हैं सारे। अगर मैं कानून किसान के हित में लागू होते तो आज किसान प्रगति की ओर होता।
नंद किशोर गुर्जर तो ये भी कह रहे हैं कि आने वाले कुछ समय में किसान राकेश टिकैत को गांव में घुसने नहीं देंगे, इन्हें दौड़ाएंगे।
हाँ, हो सकता है जी ऐसा। अगर ये ही कि इसके कारण में किसान विरोधी कार्य चलते रहे तो फिर कौन घुसने देगा।
उनका कहना यह है कि वो कि, जो कृषि बिल सरकार लेकर आई थी वो लागू नहीं हुए तो उनसे किसानों को बड़ा नुकसान हुआ।
उनकी बात सौ परसेंट सही है जी। और रही बात जो जो नियम थे कानून बनाना चाहिए सरकार में, तो दिल्ली के आसपास कुछ जिलों में आज भी चल रहे हैं, आज भी कॉन्ट्रैक्ट खेती हो रही। बताओ, अगर बाहर की कंपनी आवेंगे कॉन्ट्रैक्ट खेती कराएंगी तो उस तो नई नई तकनीक डेवलप होंगी, प्रगति उपज बढ़ेगी, किसान भी प्रगति करेगा। ये थोड़ा ही है कि हमें यहाँ तो हिंदुस्तान से उठाया कहीं अमेरिका लेती जान।
नंद किशोर गुर्जर ने इस बयान में ये भी कहा कि एक बार मुगलों ने भारत को गुलाम बनाया, इसके बाद अंग्रेज़ों ने भारत को गुलाम बनाया और तीसरी बार राकेश टिकैत ने वही काम किया, तिरंगा झंडा उतार दिया गया और khalistan का झंडा फहरा दिया गया।
देखो, देश के झंडे का अपमान पूरे देश का अपमान होता है। रही बात वो तो उन्होंने इतनी महान गलती कर रखी है कि पूरा देश उसे राकेश टिकैत ने कभी माफ़ नहीं करेगा, क्योंकि तिरंगे का तो सम्मान देश ही देश में नहीं, आज विदेश में भी है जी। और रही बात उन्होंने तो उतरवाया का khalistan का लगा दिया झंडा।
इससे क्या होता है आदमी का? रही बात विरोध, अगर सरकार तो था तो अपना अनशन करते, तोड़ फोड़ करना, जोर जबरदस्ती करना, सरकार विरोधी कार्य करना, उन तो, तो कोई फायदा होने वाला नहीं। वहाँ तो उन्होंने हमें यह भी सुना कि महिला पुलिसकर्मियों के लिए भी बदतमीजी कराई। बताओ उसका क्या हासिल हुआ? उसमें जो नुकसान हुआ वो तो सार्वजनिक तौर पर पब्लिक का ही हुआ भाई, देश का हुआ तो पब्लिक का हुआ। यार रही बात इन्हें तो अपनी राजनीति चमकानी, राजनीति के चक्कर में किसान पिसो, सरकार पिसो, आम जनता पिसो, इन्हें कोई लेना देना नहीं है उससे। और रही बात है जिस टाइम झंडा उतार दिया जाए तो इसका मतलब होता है किसी दूसरे का झंडा लगाना कि उसी का वर्चस्व कायम कर रहा है। इन्हें इनका मतलब तो इन्हें khalistan का झंडा लगाएंगे, khalistan का वर्चस्व कायम कर रहे इस देश में और देश विरोधी ताकतों ने बढ़ावा दे रहे।
नहीं, उसमें राकेश टिकैत का क्या रोल था? जिस तरीके से नंद किशोर गुर्जर कह रहे हैं कि उन्होंने झंडा फहराया, लेकिन वहाँ पर जो किसान मौजूद थे उनका तो कहना ये है कि ऐसा तो वहाँ पर कुछ हुआ ही नहीं।
नहीं हुआ क्यों नहीं होता, टीवी में सीधा लाइव टेलीकास्ट दिखा आप जैसे लोगों ने, हमें थोड़ा ही पता लगा कि वहाँ झंडा फहराया, हमें तो फहराया देखा गया, झंडा उतार रहे थे लोग, ऊपर चढ़े हुए थे।
नहीं, राकेश टिकैत ने तो झंडा नहीं फहराया।
नहीं, राकेश जितने भी किसान ने, नेता थे उनमें सबसे बड़ी लीडरशिप किसानों में राकेश टिकैत जी की थी। इन्होंने इन्होंने भी जितने प्रोत्साहन इन्होंने दिया इतना तो किसी भी किसान नेता ने नहीं दिया। रही बात जो भी बवाल सवाल हुआ सब इन्हीं के कहने पर हुआ। यानी वो पहले नहीं यही थे, पंजाब के यहाँ तक आने की हिम्मत भी नहीं कर थे, दिल्ली की सीमा तक, वो तो सब इनके बुलाए बुलाए थे, इनकी अपनी सेटिंग थी, बस जो भी कुछ थी वो मार पर क्यों ज़्यादा हुआ हो, अपना इसका थैला बट्टा चट्टा चली रहा हो काम इसमें सरकार में बंद है, अपना भी सभी आदत पड़ रही है भाई, माल मसाला चल नहीं रहा काम, कहाँ तक ले खर्चा पानी, हर आदमी सोचे।
मेरा सवाल आपसे ये है कि जो किसान उस आंदोलन में शामिल थे उनका कहना तो ये है कि वहाँ उस दिन जो भी कुछ हुआ वो सब जो है एक तरह से प्रायोजित कार्यक्रम था और उसके पीछे सरकार का हाथ था।
देखो उन्हें तो कहना भी था, ये बात तो उन्होंने कहनी ही कहनी है। वहाँ जो भी किसान था या जो भी लोग थे सब एंटी बीजेपी फैक्टर था, वह सब बीजेपी के विरोधी थे। उन्हें किसान के काम से, धाम से, उसके <clears throat> उसकी प्रगति से, उसके कानून से कोई लेना देना नहीं था। उन्होंने तो बीजेपी की जड़ हलाने की सोच रहे हैं, किस तरह हले किस तरह नहीं हिले।
मेरा सवाल आपसे ये है कि भाजपा vidhayak nandkishore gurjar तो अक्सर अपने बयानों को लेकर चर्चाओं में रहते हैं और जिस समय वहाँ पर kisan andolan चल रहा था उस समय भी ये बात उस निकलकर सामने आई थी कि अपने लोगों को लेकर वो वहाँ धरने पर गए थे, एक तरह से माहौल बनाना चाह रहे थे।
देखो, माहौल बनाने की कोशिश नहीं, वो जो हाईवे रुके हुए थे उन आसपास के गांव वालों ने, जो लोग पब्लिक चलने वाली है, वही गांव से कभी इधर से गुजरना कभी उधर से गुजरना, गांव में जी आसपास के कहीं ना रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे थे कि दूसरे गांव में जाम लगे रहता। उनकी जो मेन <clears throat> मंशा थी वो रास्ता खुलवाने की थी। उन्होंने किसान विरोधी काम से उनका कोई लेना देना नहीं था। अब हम किसान उठाने हैं यहाँ ते या इन्हें पकड़वाने हैं या इनका इनकाउंटर था। और मैं तो ये भी नहीं मानता कि उन्होंने इनकाउंटर जैसी बात अपने दिल तक सोच के कह दी होगी। हो सकता है उनके दिमाग में से निकल गई होगी बात और मुँह पाई निकल जाए बाजी पर। रही बात ना सरकार की ऐसी, मेरे हिसाब से तो कोई मंशा नहीं थी कि इसका राकेश टिकैत का इनकाउंटर कर दें। अगर किसान ऐसी होती तो सरकार पर तो बहुत कार्यक्रम है इन्हें उठाने के भी थे, जोर ज़बरदस्ती करने के भी थे, लेकिन किसान विरोधी सरकार तो नहीं है यहाँ। अब जो उन्हें ठहर दे, ये तो इनका बस पता नहीं क्या जाट फैक्टर छोड़ छोड़ रहे हैं, गुज्जर फैक्टर आपस में खाज जब चुनाव नज़दीक आवे खाज खुजली के इनका आदत हो जाए या नहीं। इन्होंने बीजेपी का विरोध करना चाहे किसी भी तरीके से कराओ।
लेकिन जिस तरीके का बयान नंद किशोर गुर्जर ने दिया है उसके बाद तो लगातार ये बात निकलकर सामने आ रही है कि उनका ये बयान जाट और गुर्जर एकता को एक तरह से तोड़ने वाला बयान है।
नहीं, देखो मेरी सुनो बात, रही बात किसानों की राजनीति, उसमें गुज्जर भी किसान यूनियन में है, जाट भी किसान यूनियन में है। अगर ये आदमी कोई राजनीति बेस कॉमनल तरीके से करेगा तो उसका अच्छा नहीं होता, चाहे वह किसान यूनियन की राजनीति कर रहा है या किसी पार्टी की कर रहा। जाट गुज्जर तो कोई लेना नहीं, क्यों आज भी गुज्जर <clears throat> जो जाट हैं क्या बीजेपी के बड़े ओहदों पर नहीं है? राज्यपाल तक हैं, वो भी बीजेपी का ही बनाए हुए हैं। सतपाल मलिक है तो बीजेपी के बनाए, मिनिस्टर भी कहीं हैं। और इसमें यूपी यूपी गवर्नमेंट में देख लो, बढ़िया मंत्रालय नहीं पे है। हमारे वालों तो, तो अपना लैम चूस दे रखी इनने भी, हम तो मजबूरी है इनके पीछे लगे लगे फिरना, पता नहीं क्या कारण है।
नहीं, आपको क्या लगता है उनके इस बयान से जो है जाट और गुर्जर का जो भाईचारा है उसमें कुछ दिक्कत है क्या?
मेरे हिसाब से तो कोई आनी ना चाहिए, क्योंकि रही बात ये भी अपने नंद, अगर जाट और गुज्जर आपस में सोच के चलें, ये नंद किशोर जी के भी अपने व्यक्तिगत विचार थे वैसे तो। और रही बात जो अपना वहाँ विदे वही काम हमारे आपसे कुछ या किसान यूनियन सलाह करके थोड़ा बयान दे रहा राकेश टिकैत, वह भी अपने उसके निजी बयान है। जैसे चुनाव में कह देगा बीजेपी की वोट को को उठा लेगी फलाना, ये अपने निजी है, कोई पार्टी के बयान थोड़ा ही है या उसकी यूनियन के बयान थोड़ा ही है ये।
नहीं, भाजपा से उनकी कोई नाराजगी थोड़ा ही है, वो तो किसानों के मुद्दों पर बात करते हैं।
देखो, किसानों के मुद्दे पर बात करने की बात यह है, ये जो किसान हित में जो सरकार बिल पेश करने लग रही थी, इनकी यह डिमांड कर रही थी भारतीय किसान यूनियन। आपने पढ़ा भी होगा अखबार में, naresh tikait जी ने दिया भी था यूँ हम इन मुद्दों, और उसका स्वागत भी कर दिया। आठ दिन बाद पता नहीं इसकी उनकी पंजाब वाले किसान नेताओं की भानु पानु हर की कौन कौन थे, उनकी गेल क्या सेटिंग बनी। आठ दिन बाद फिर इसे विरोध लग गया दिखने उनमें, क्या है ना पहले नहीं दिखाए थे। अरे इनमें तो कुछ नियम तो ऐसे थे जिनमें तो अपना हमारे इनके पिताजी भी उसका समर्थन कर रहे थे और मांग भी कर रहे थे सरकार तक।
चलिए, तो किसान रवि चौधरी जी को आपने सुना, जिन्होंने बड़ी बेबाक तरीके से अपनी बात कही है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।